हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? class 9th history chapter 6 हमारा वन्य समाज और उपनिवेशवाद, इस चैप्टर के अभ्यास के प्रश्न हम लोग हल करेंगे। देखिए क्या है पहला प्रश्न, प्रथम inspector general of forest in India कौन था? उस व्यक्ति का नाम बताना है। तो आपको आंसर ऐसे लिखना है, प्रथम inspector general forest of India, ठीक है, जर्मन निवासी ड्राइट्रिच ब्रेडिस था। ठीक है, बस हो गया। उस व्यक्ति का क्या नाम है? ड्राइट्रिच ब्रेडिस। ठीक, दूसरा सवाल देखिए, imperial forest research institute Dehradun की स्थापना किस वर्ष की गई, यानी किस वर्ष हुई? तो इसका भी आंसर आपको यही मिलेगा। देखिए, एम्पेरियल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट जो स्थापना की गई तो 1906 में की गई। हमें तो वर्ष ही बताना है, तो 1906 आपका आंसर हो गया। तीसरा प्रश्न देखिए क्या है, तिलका मांझी ने किस अंग्रेज कलेक्टर की हत्या की? तिलका मांझी अंग्रेजों के क्या थे? सरदार थे, नेता थे। तो यहाँ पे देखिए ये रहे तिलका मांझी और इन्होंने उस अंग्रेज व्यक्ति की हत्या की तीर धनुष द्वारा। उस व्यक्ति का नाम है क्लीवलैंड। ठीक है, आपको लिखना है अंग्रेज का नाम है क्लीवलैंड, जिन्होंने तिलका मांझी ने इनकी हत्या कर दी। चौथा प्रश्न, कोल विद्रोह कहाँ से आरंभ हुआ वो बताना है। तो देखिए इसका आंसर हम ऐसे लिखेंगे, कोल विद्रोह जो 1831 से 32, ठीक है, इस अवधि में चला। आदिवासियों का जन आंदोलन था। इस आंदोलन का आरंभ, यही पूछा जा रहा है, आरंभ दीकू के विरुद्ध हुआ। दीकू मतलब जो वनों के निवासी नहीं थे, जो बाहरी व्यक्ति थे, उनके विरुद्ध हुआ। ठीक है, परंतु आगे चलकर यह राज विरोधी आंदोलन बन गया। बस यहाँ तक कर लेना है। आगे बढ़ते हुए देखिए पांचवा सवाल, कंद विद्रोह को किसने नेतृत्व प्रदान किया? देखिए पहले समझिए आप, कंद विद्रोह जो है वो उड़ीसा क्षेत्रों में हुआ। तो एक ऐसा विद्रोह था जनजातियों द्वारा, जो जनजाति थे, ठीक है, उनका मानना था कि जो सामाजिक बुराइयां हैं उनको ख़त्म करने के लिए मरियाह प्रथा नामक मानव बलि प्रचलित थी। ठीक है, सामाजिक बुराइयों को ख़त्म करने के लिए। लेकिन सरकार ने, अंग्रेज़ सरकार ने इसको बंद करने का प्रयास किया। तो क्या किया, तो इसके विरोध में चक्र बिसोई नाम का जो आदिवासी का नेता था, इसने विरोध किया कि ये आदिवासियों की परंपरा है, ठीक है, इसको आप नहीं मिटा सकते हैं। तो विरोध किसने किया, तो विरोध चक्र बिसोई नामक आदिवासी ने किया।
तो इसका
छह नंबर सवाल देखिए, बिरसा मुंडा का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो इसका आंसर हम यहाँ से करेंगे। बिरसा मुंडा का जन्म जो है 15 नवंबर 1874 को पलामू, जो वर्तमान में झारखंड में है, पलामू में तमाड़ के निकट उलियाहतू गांव में हुआ था। तो बस यहाँ तक हो गया।
तो इसके बाद हमारा लघु उत्तरीय प्रश्न पहला है, भारतीय वन अधिनियम पारित करने का क्या उद्देश्य था, वो हमें बताना है। तो इसका आंसर काफ़ी सिंपल है, हम यहाँ से करेंगे। देखिए, सन अठारह सौ पैंसठ में, अठारह सौ पैंसठ में भारतीय वन अधिनियम, तो इसका आंसर हम यहाँ से करेंगे। सन 1865 में भारतीय वन अधिनियम पारित कर आदिवासियों के लिए पेड़ों की कटाई पर रोक लगा दिया गया और जंगलों की लकड़ी उत्पादन के लिए सुरक्षित किया गया। यही उद्देश्य था। ठीक है, समझ में आ गया। तो यहाँ से यहाँ तक हो गया। इसके बाद देखिए दूसरा सवाल, दीकू किसे कहा जाता था, उन लोगों ने जनजातीय जीवन को कैसे प्रभावित किया? तो यहाँ पे नज़र डालिए, जो बाहरी लोग होते थे दीकू, ठीक है, जो जंगल न, जो जनजाति ना होके, आदिवासी ना होके बाहरी लोग हो गए, ठीक है, उन्हें दीकू कहा जाता था। तो इन्होंने क्या किया, तो इन्होंने कड़े हमारा इस तरीके से होगा, गैर आदिवासी लोग अर्थात जंगल से बाहर वाले लोग को दीकू कहा जाता था।
आंसर कानून बनाया।
इन्होंने जनजाति के सामाजिक, धार्मिक और आर्थिक जीवन पर प्रभाव डाला। ठीक है, और थोड़े से आप चाहे तो ये भी लाइन बढ़ा सकते हैं, यहाँ से लेके यहाँ तक। ठीक, मिशनरियों का आदिवासियों पर क्या प्रभाव पड़ा, तो इसका आंसर हम लिखेंगे ईसाई, ऐसे लिखेंगे, ईसाई मिशनरियों ने आदिवासियों को शिक्षा देने, लोगों को सभ्य बनाने के उद्देश्य से ईसाई मिशनरियों का घुसपैठ जनजातीय क्षेत्र में कराया ताकि उनके प्रवेश का एक उचित माध्यम मिल जाए। कालांतर में पा, जो पादरी आदिवासी धर्म एवं संस्कृति की आलोचना करने लगे और उनका धर्म परिवर्तन आरंभ कर दिया गया और बड़ी संख्या में आदिवासी ने ईसाई धर्म को अपनाकर अपनी स्थिति में सुधार की। ठीक है, तो यहाँ तक हो गया। अगला सवाल देखिए चौथा, चुआर विद्रोह का क्या प्रभाव पड़ा? तो इसका आंसर हम ऐसे लिखेंगे, चुआर जनजाति तत्कालीन बंगाल प्रांत में मिदनापुर, बांकुड़ा, मानभूमि आदि क्षेत्र में पाई जाती थी। अंग्रेजों के लगान व्यवस्था के खिलाफ इन लोगों ने क्या था, असंतोष व्याप्त था, ज़्यादा लगान वसूल रहे थे अंग्रेज। अतः मिदनापुर के स्थित करणगढ़ की रानी शिरोमणि के नेतृत्व में चुआरों ने विद्रोह का झंडा खड़ा कर दिया और अंग्रेजों के खिलाफ यह विद्रोह लंबे समय तक जारी रहा। तो बस यहाँ तक हो गया। इसके बाद देखिए अगला सवाल पांचवा, चेरो विद्रोह पर एक टिप्पणी लिखिए, यानी इसके बारे में हमें बताना है चेरो विद्रोह क्या है। तो इसका आंसर काफ़ी आसान है, हम यहाँ से करेंगे। बिहार के पलामू, अब पलामू झारखंड में है, बिहार के पलामू क्षेत्र में रहने वाले चेरो जनजाति ने अपने राजा के खिलाफ विद्रोह किया। उस समय चूड़ामन राय उसका शासक था। अंग्रेजों के शोषण करने के खिलाफ, ठीक है, और भूषण सिंह के नेतृत्व में चेर जनजाति ने लोगों को सन 1800 में खुला विद्रोह किया। तो अंग्रेजों के शोषण करने के खिलाफ ये आंदोलन चलाया गया। ठीक है, तो यहाँ तक हो गया।
अगला सवाल हमारा है छः नंबर, तमार विद्रोह का परिचय हमें देना है, यानी इसके बारे में भी बताना है तमार विद्रोह क्या है। तो इसका आंसर हम यहाँ से करेंगे। देखिए, सन सत्रह सौ ईस्वी में छोटा नागपुर के उरांव जनजाति के जमींदारों के शोषण के खिलाफ आंदोलन चलाया गया जनजातियों द्वारा। इतिहास में यह तमार विद्रोह के नाम से जाना जाता है। सन सत्रह सौ चौरानवे तक चलता रहा और अंग्रेजों की सहायता से बहुत ही क्रूरतापूर्वक तरीके से दबा दिया गया। ठीक है, तो यहाँ तक आपका आंसर हो गया, समझ में आ गया। इसके बाद देखिए सातवां, उड़ीसा में चक्र बिसोई की क्या भूमिका थी? तो चक्र बिसोई ने ही मानव बलि प्रथा का विरोध किया था। इसका आंसर हम यहाँ से करेंगे। देखिए, उड़ीसा में उन्नीसवीं शताब्दी में कंद विद्रोह आरंभ हुआ, तो यही आपको लिखना है। तो उन्होंने जो आदिवासी थे वो मरियाह प्रथा लागू कर रहे थे, ठीक है, बुराइयों को ख़त्म करने के लिए। तो अंग्रेज इसको हटाना चाहते थे, तो इसका विरोध किया चक्र बिसोई ने। ठीक है, वो बताया कि ये आदिवासी सभ्यता संस्कृति है, ये हम नहीं हटा सकते। तो ये पूरा आपको यहाँ तक कर लेना है। इसके बाद देखिए हमारा आखिरी सवाल, आदिवासियों के क्षेत्रवादी आंदोलन का क्या प्रभाव, जो परिणाम निकला? तो इसका आंसर हम ऐसे लिखेंगे, आदि आंदोलन के परिणाम स्वरूप क्या हुआ कि आदिवासी अलग राज्य मांग करना शुरू कर दिए, ठीक है, बंटवारे के लेकर प्रदेश और छत्तीसगढ़, ठीक है, और उसके बाद बिहार से झारखंड अलग हो गया। तो यहाँ तक आपको कर लेना है। तो यही हुआ क्षेत्रवादी आंदोलन का परिणाम।